हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Inventure growth and securities limited के स्टॉक के बारे में। देखिए इन्वेंचर के बारे में कल भी हमने बात करी थी और आपको यही कहा था कि एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है जिसने अब बढ़ना चालू कर दिया है और आज भी आपको देखने को मिलेगा लगातार जो अपर सर्किट्स का दौर है वो चालू रहता हुआ देखने को मिला। लेकिन कह सकते हैं कि आज का दिन भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव था और स्टॉक आपको देखने को मिलेगा शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव दिखा रहा था, but at the end stock में आपको अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला। एंड सबसे बड़ी बात क्या है, अब आपको पाँच रुपये के पार निकलता हुआ देखने को मिल चुका है स्टॉक। तो अब सबसे बड़ा जो फ्रेंड्स क्वेश्चन निकल के आता है कि कहाँ तक जाता हुआ देखने को मिलेगा। क्या अब हम बिल्कुल निश्चित रहे दस रुपये आपको ये पक्का जाता हुआ देखने को मिल सकता है? दस रुपये तक क्या कोई भी यहाँ पर आपको गिरावट आती हुई देखने को नहीं मिलेगी, लगातार अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिलेंगे या फिर कुछ और? तो इस वीडियो में उसके ऊपर बात करेंगे कहाँ तक आपको स्टॉक जाता हुआ देखने को मिलेगा, कल का टारगेट क्या होगा सिक्स ऑफ जनवरी का। तो बिल्कुल वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स इन्वेंचर में आज आपको देखने को मिलेगा अपर सर्किट लगा और जैसे मैंने कहा कि पाँच रुपये के पार अब आपको स्टॉक कामकाज करता हुआ देखने को मिल रहा है। पाँच रुपये पाँच पैसे पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। पैंतालीस पैसे देखिए बढ़ता हुआ देखने को मिला है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है, लास्ट वन मंथ के अंदर स्टॉक में एक मैसिव तेज़ी होती हुई देखने को मिली है। एंड अब इन्वेस्टर ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स पर आपको बैठे हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए ये पूरी तेज़ी उन लोगों ने ज़रूर करी होगी, उन लोगों ने महसूस करी होगी, या फिर कह सकता हूँ जिन्होंने स्टॉक लिया होगा वो penny stock वाला जो मैंने आपको रिकमेंड किया था तीन हफ्ते पहले, यही सेम टू सेम, वो डेफिनेटली यहाँ पे काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स पर बैठे होंगे। तो इन्वेंचर ग्रो के बारे में देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि बेहतरीन कंपनी है लेकिन ज़्यादा लोगों के रेडार पर नहीं है। हाँ, अभी आपको अनडाउटेडली वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा होते हुए देखने को मिल रहे हैं, बट सबसे पहली बात क्या है कि कंपनी बहुत ज़्यादा शानदार थी और जैसे मैंने कहा कि पहले इसका स्प्लिट हुआ था, उसके बाद आपको ये स्टॉक की जो प्राइस थी वो इतनी नीचे आती हुई देखने को मिली, उस समय तीस से पार काम करता था। एंड सबसे बड़ी बात क्या कि देखिए कंपनी का बिजनेस अगर आप देखेंगे तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात बड़ी दिखती नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत नेट प्रॉफिट मार्जिन में डिक्लाइन आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है, बट अदरवाइज दोस्तों जब नंबर्स पेश करे थे कंपनी ने यहाँ पर जून के, तो वो बहुत ज़्यादा शानदार नंबर्स निकल के आए थे। तीन सौ बासठ परसेंट फ्रेंड्स किसी कंपनी की अगर नेट इनकम बढ़ रही है तो इससे साफ-साफ क्लियर क्या होता है कि यहाँ पर कंपनी बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है और वो होता हुआ देखने को मिला। और अगर आप देखेंगे बढ़िया सेट ऑफ नंबर्स कंपनी लगातार पेश कर रही थी। सितंबर 2021 में डेफिनेटली थोड़ी सी दिक्कत आपको आती हुई देखने को मिली, बट मुझे लगता है कि जब कंपनी ने कहा था कि ये जो आया है ओवरव्यू वो थोड़ा बहुत दिक्कत आपको आता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन आगे चल के कंपनी बढ़िया करेगी। और सबसे बड़ी बात यह कि देखिए यहाँ पर जिस प्रकार से कंपनी की जो सब्सिडरीज है, जो आप देखेंगे इन्वेंचर, मर्चेंट बैंक, आज मर्चेंट बैंकर जो दोस्तों यहाँ पे कंपनीज बन रही है, जैसे आपको अभी पता होगा कि पेटीएम को भी मर्चेंट बैंकर की यहाँ पर SEBI की तरफ से अप्रूवल मिल गया है। लेकिन जो मर्चेंट बैंकर ये दोस्तों जो यहाँ पे कह सकते हैं कामकाज है, ये बहुत बढ़िया करते हुए देखने को मिल रहा है और इस पूरे फील्ड के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अलग बात क्या है, वेल्थ मैनेजमेंट का तो काम करती ही है ये, एंड बहुत सारे नए सेक्टर्स में अपना पैर डालने की पूरी कोशिश कर रही है इन्वेंचर। इसलिए अगर आप देखेंगे तो इतनी बढ़िया तेज़ी कर रहा है स्टॉक। सिक्स मंथ्स में अगर आप देखेंगे तो 29% के सिर्फ रिटर्न है, ज़्यादा रिटर्न नहीं है यहाँ पे कोई भी। स्टॉक लगातार गिर रहा था, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर बढ़िया उम्मीद थी बढ़ने की और वो अब आपको देखने को मिलेगा, एक महीने के अंदर पूरा होता हुआ देखने को मिला। इन्वेस्टर्स ने बढ़िया पैसा कमाया। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो निकल के आता है, जैसे मैंने कहा था कि क्या दस रुपये काफ़ी आसानी से आपको स्टॉक जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो देखिए उससे पहले अगर आज की वॉल्यूम्स पर नजर डालें, फिर आपको आगे बताता हूँ दस रुपये का लेवल। वॉल्यूम दिखाना देखिए ज़रूरी क्यों है, बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि देखिए यहाँ पर ज़्यादा हो क्या रहा है, बाइंग हो रहा है या सेलिंग हो रहा है। तो आज अगर आप देखेंगे तो देखिए मोस्टली 11 करोड़ के आसपास की वॉल्यूम होती हुई देखने को मिली है, कल से डेफिनेटली कम है, बट 11 करोड़ की वॉल्यूम होती हुई देखने को मिली है, जिसमें अगर आप देखेंगे 72 लाख शेयर्स अभी आपको पेंडिंग में देखने को मिल रहे हैं। यानी 72 लाख शेयर्स अभी आपको पेंडिंग में देखने को मिल रहे हैं। इनका आ, कल डेफिनेटली शुरुआत में आपको ये सारे जो ऑर्डर्स है वो एग्जीक्यूट होते हुए देखने को मिल जाएंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि देखिए डिलीवरी में अगर आप देखेंगे तो 36% है। जब भी कभी डिलीवरी 20% से ज़्यादा किसी स्टॉक की आपको जाती हुई देखने को मिले, इसका मतलब क्या है कि देखिए लोग अपने जो यहाँ पर माल है उसको घर लेके तो जा ही रहे हैं, लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं। हाँ, ये डेफिनेटली फ्रेंड्स एक क्वेश्चन ज़रूर निकल के आता है काफ़ी लोगों के माइंड में कि क्या यहाँ पर आपको लॉन्ग टाइम फ्रेम में, अभी तो बढ़ रहा है, शॉर्ट टर्म में तो हंड्रेड परसेंट आपको स्टॉक ने काफ़ी बड़े रिटर्न दिए, बट क्या लॉन्ग टर्म में बढ़िया कर सकता है? तो देखिए मुझे लगता है कि जिस प्रकार के कंपनी के प्रमोटर्स है वो फ्रेंड्स बढ़िया काम कर सकते हैं अगर यहाँ पर थोड़ी बहुत वो अपनी स्टेक्स इंक्रीज करते हैं आने वाले समय के अंदर। देखिए इन्वेंचर के अंदर अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर्स का जो स्टेक है वो अनडाउटेडली आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है, 27.59% ज़्यादा नहीं है। और अभी देखिए थोड़ी टाइम पहले एफ I S ने भी इसको इंक्लूड किया था, अगर आप देखते हैं तो एफ I S की भी खरीदारी आपको आती हुई देखने को मिली थी। तो ये एक बढ़िया बात है। और अभी पब्लिक अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली इससे काफ़ी बढ़िया स्टेक लेके बैठी हुई है 72.38। तो एफ I S का देखिए जब से यहाँ पे स्टेक आपको आता हुआ देखने को मिला तब से स्टॉक ने हरकत करना चालू किया है। और अगर यहाँ पे आने वाले दिनों में प्रमोटर्स का भी यहाँ पे थोड़ा बहुत भी स्टेक खरीदते हैं, देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि डेट फ्री कंपनी है, ऑलमोस्ट इस कंपनी के अंदर जो डेट है वो बहुत ज़्यादा कम है, डेट फ्री तो फुल नहीं है बट हाँ थोड़ा सा डेट है, बहुत ज़्यादा कम, तो इसमें कोई ज़्यादा आपको देखने दिक्कत आती भी कभी देखने को नहीं मिलेगी। और जैसे मैंने कहा था आपको पहले भी कि देखिए जिस कंपनी के ऊपर डेट नहीं है, जिसके ऊपर कोई कर्ज नहीं है, वो हमेशा देखिए आपको बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, लॉन्गर टाइम फ्रेम में भी और शॉर्टर टाइम फ्रेम में भी। स्टॉक ने देखिए रिटर्न्स बढ़िया डिलीवर डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा एक महीने के अंदर किए। बट अगर लॉन्ग टर्म की बात करता हूँ तो जो रिटर्न्स है वो ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 18% के रिटर्न्स है। और देखिए स्टॉक आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिल गया था अराउंड 2011 में। तो वहाँ से अगर आप देखते हैं तो ज़्यादा कोई तेज़ी यहाँ पर आती हुई देखने को नहीं मिली है। स्टॉक लगातार सिर्फ एक कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला है और अब आपको देखिए एक जोन ऐसा क्रिएट होता हुआ देखने को मिल रहा है जहाँ पर कुछ तेज़ी हो रही है। बहुत बार होता है देखिए कि अच्छी चीज़ें होने में टाइम लगता है और हो सकता है कि वही अभी टाइम लगता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि लास्ट फाइव ईयर्स की जो इसकी रनिंग है वो थोड़ी सी बढ़िया दिखती है। हाँ, मोस्टली इस महीने में बहुत बढ़िया खासा देखिए आपको स्टॉक में इंक्रीज आता हुआ देखने को मिला है। बट अब सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि दस रुपये क्या आसानी से जाएगा? तो देखिए दस रुपये आसानी से तो जाने नहीं वाला, ये तो साफ बात इसका आंसर है। क्योंकि अगर आप देखेंगे पाँच दो दिन के अंदर पहले आपको अच्छे खासे देखिए तेज़ी में करके इंक्रीज हो रहा था, लेकिन अगर आज आप देखेंगे तो एक बार यहाँ गिरावट आई थी और आज के जो लेवल्स थे उसमें आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा शुरुआत में कोई ना कोई सेलिंग कर रहा था, स्टॉक को नीचे आने की कोशिश कर रहा था, बट देखिए जो बल्क बाइंग है वो डेफिनेटली इसको ऊपर लेके चले गई। तो मुझे लगता है कि देखिए यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको पेशेंस रखना चाहिए। हाँ, प्रॉफिट बांधना भी ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप देखते हैं जो penny stocks होते हैं मेनली उनके अंदर क्या होता है ना कि एक लॉन्गर टाइम फ्रेम में तो वो देखिए आपको डेफिनेटली बढ़िया करते हुए देखने को मिलते हैं, लेकिन एक शॉर्टर टाइम फ्रेम जैसे अभी है, ठीक है, एक महीने में सौ परसेंट बढ़ गया है। अब सौ परसेंट में देखिए चांसेस हमेशा रहेंगे कि दस परसेंट से पंद्रह परसेंट स्टॉक नीचे आ जाए। अब वो दस से पंद्रह परसेंट अगर आप झेल सकते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आप नहीं झेल सकते देन आप अपना प्रॉफिट बुक करिए, बिकॉज ये लेवल्स तो हंड्रेड परसेंट आएंगे। आज गिरावट नहीं आ रही तो कल या फिर परसों तो ज़रूर आएगी, बिल्कुल ऐसा तो है ही है। गिरावट तो आएगी, प्रॉफिट बुकिंग एक ना एक बार तो आएगी, वरना स्टॉक मार्केट कैसा, स्टॉक मार्केट कभी भी याद रखिएगा ऊपर नहीं जाता है, हमें कभी कभार नीचे भी आपको आता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन अगर वो नीचे में आप पैनिक क्रिएट कर सकते हैं, आपको पैनिक लगता है कि यार मेरा तो नुकसान हो जाएगा, देन देखिए आपको यहाँ पर सेल आउट करके निकल जाना चाहिए, यानी अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। अदरवाइज अगर आप पैनिक नहीं करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक को गिरते हुए एंड वहाँ पे होल्ड कर सकते हैं पेशेंसली, देन डेफिनेटली इसको सेल आउट मत करिए, बिकॉज देखिए कंपनी बढ़िया है और मुझे लगता है कि जो नाम है इसका ग्रोथ वो डेफिनेटली आपको शो करती हुई देखने को मिलेगी। तो बिल्कुल होल्ड करिए, लेकिन उनको ही कहूँगा जो long term with patience traders रख सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने कहा लॉन्ग टर्म अगर आपका थिंकिंग है और अगर आप पेशेंसली उस स्टॉक को वॉच कर सकते हैं, भले वो गिरे तब भी। वॉरेन बफेट ने देखिए एक बार कहा है कि जब तक आप अपने स्टॉक को सेवेंटी परसेंट नहीं गिरता हुआ देखने को मिल सकते हैं तब तक आप उस स्टॉक को अच्छे तरीके से होल्ड नहीं कर सकते हैं। हाँ, सत्तर परसेंट तो ये नहीं गिरने वाला है, साफ बात है, बट एक उनका क्योट था जो आपको मैं बता रहा था। बट मुझे लगता है कि यहाँ पर जो कंपनी है वो बढ़िया कर रही है, लॉन्ग टाइम फ्रेम में बढ़िया ही करेगी और यहाँ से और आपको बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा इन्वेंचर। तो बिल्कुल होल्ड करिए। कल के जो टारगेट्स हैं वो यहाँ से आप मान के चलिए सर्किट करिए, बट शुरुआत में डेफिनेटली वाइजली वॉच करिएगा। हो सकता है कि वापस से आपको ऐसा कुछ सेशन क्रिएट होता हुआ देखने को मिले, अगर ऐसा होता है तो घबराना नहीं है।
बट हाँ यही है कि अब देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, पाँच रुपये के ऊपर अगर टिक जाता है आने वाले दो से तीन दिन तो बिल्कुल यहाँ पर आप आगे बड़ी तेज़ी के लिए तैयार हो सकते हैं। And then ten rupees definitely आपको स्टॉक में आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.